जीवानों में जरुन में कैसे होता है यह साथ काने diagnosed की बैक्टिरिया में भी jun कितने क्टार से होता है अगर ना जाए वह से होत से पैंकित इसके लावा भी हिए बात किया जाए तो युद्द फ्रकार से होता है और वो होता है चल्क वार्वांवा Health pen Français अपया सब्सक्रांज Nós जो होता है उसको कई लोग जो है नहीं को नहीं होता है तो इस तरह से तीनोगाly प्रकार सम्मझें लोग्त्र्टक्टशन बेजिकेटिक रेपोड़क्शन दूसरा है असेक्ष्वल रेपोड़क्शन और तीसरा होता है सेक्ष्वल रेपोड़क्शन बेजिकेटिक रेपोड़क्शन की अगर हम बात किया जिसके सबसे जो मेरा आता है सबसे इंपॉर्टेंट होता है यह होता है बाई कि बाइंडी फिर्सन कि बाइंडी फिर्सन कि दुई दिभाजन द्वारा तेक दुई दिभाजन की प्रक्रिया होती कैसी है जैसे माल लेखते हैं यह जीवाण है यह जीवाण है इस जीवाण में यहां पर एक बिल्मुए होता है यह सब्सक्राइब जीवाण होता है यह दूसरी पी सबस्ता में चले जाते हैं यह उसी पकार एक बिल्माण जाता है फिर दीरे इसकी लंबाई विद्धी होती है यह लंबाई बढ़ता है इस तरह से और लंबाई बढ़ते के साथ साथ इसके बीच में कुछ ग्रूब बनना सुरू हो जाता है इसके बीच में एक ग्रूब बनना ट्रांसवर्स दिलियर बनना सुरू हो जाता है और यह जो है य यहां में और यहां पर जीवानों में विभालित हो जाते हैं इस प्रकार से सामालिस की प्रेक्रिवार्टिए होती है ऐजोर जीवान होता है इस ऐसे भिल्वाइन के त्वारा लगाता एक परिलंबाएं बरती है परनी से एंगने पर शिल्लॉ बढ़ता है उसके two बोलु उसके करती है इसकि फिल्प के दूस कि नंदों बहते है तो उस्का कि बात करें तो यहांपर कुछ हमारी को कमत है कि एसेङुवल रिप्रडॉक्षण नहीं है बन जीवानु का ऐक शुर्चात्मप काम करता है सबसे इंपॉर्टर 좋त को होता है वो होता है वाई डिपस्पॉर बाई एंडोस्पोर अंता विजान के द्वारा देखें अंता विजान होता क्या है देखें इसको क्यों नहीं माला जाता है कि जीवार से जीवार यह जो है क्या नाम है रेप्रोडुक्शन क्योंकि यहां एक जीवार से एक ही जीवार बनेगा एक जीवार से एक ही जीवार ब Clasperidium, Bacillus, Plasperidium जो Bacteria होते हैं, इनके सभी जातियों में, जाहें Bacillus और ये Plasperidium की सभी जातियां जीमारों की होती हैं, उसमें by Endospore Reproduction की Petryas होती है. क्या होता, endoscope C, क्या होता, amtabie, staolspur होगे जैसे महां लेते हैं यह एक bacteria है फिक यह इसका DNA है सबस्के पहले क्या होता है, यह DNA होता है इस DNA, जिसको लोग निकुलियार एरिया कहते हैं, जहाँ पर DNA पायता है उस रिजन को हम लोग कहते हैं, निकुलियार एरिया और यह होता है DNA सबसे पहले क्या होता है यह DNA होते DNA एक से जो बन जाता है एक से यह क्या अब यह लिएनने बनता है यह कि इसके सक्रिय नहीं होगा तो इसके सबसे पहले जो वालत यह एंडोस्पोर बनेगा तो इसके जितना भी जीनत्रब्र होगा यह जीनत्रब्र आ करके यहां पर इसके और संकुचित होकर करके और उसी डियनने के चारों से घेर लेता है और यह यहां पर भर गया अब यह होता है यह हो जब anyone yeah यहां पर एक और अबन चाहिता है उस दियन्यक्ति मिश्ड़ों और चैसे पकटांचा है इसके उपर एक और आउर बन जाता है यहां पर एक और यह को कहते है और इस आवर को कहते हैं को आइस को कहते हैं को माद माद जेए और ब्रस कैल्शियम आइन से मिल करके बनाऊ होता है कि जो फोड़ा कर दें नश्णी बनाऊ है है इसके बाद जो होता है इस कोर के छारों और कह सकते कॉर और एक और गहरा यहां पर बनता है जिसको रहते हैं यह एक जोब फ्लाट जो होता है वह पत्ली वित्ती वाली होती है पतिली विट्टि वॉर्टर कोमल होती है जबकि जो कॉर होता हैं जिसके अंदर तो यहां इस में जो है कैल्शियं आयन डाई पी कोलिनिक एसिग कोलिक एसिग प्यप्टिडो ग्लाइकांस का मिस्ट्रण यहां पर पाए जाता है अब इसके बाद यह प्याइकांस का मिस्ट्रण पायाता है अब इसके बाद यह पूर होता है को इसको तापरोधी बनाने का कार्व नहीं बनता है कि जो एंडोस्पोर होता है यह अन्फेब्रेबल कंडिशन होता है मतलब जब आता है इसके प्रतिकूल होता है उसके ब्लों जो जातिया होती है इन जीवाणों में यह अंदर की बनता है यह अंदर क्यों पूर को बनता है यह इसको साइक्टी स्वर, विकानगों मैं नष्ड कर और अधर मुठ्या कर इस तरह से एक जीवाण करें खोजाता है तो यह प्रेक्ट्रिया तब होती है जब मालेते अधिक होता है या माल लेते हैं अनुफेवरेबल कंडिशन प्रिजेंट है जिसमें जीवान सरवाइब नहीं कर सकता है तो जीवान सरवाइब करने के लिए अपने चारों और एक आउड बनाते हैं और वह उसको प्रिजान को बात करें तो बहुत सारे बैज्यान को कमात हैं किसमें भी सेक्ष्वल रिप्रॉक्शन नहीं होता है कुछ लोगों ने प्रियोक्स को सिद्ध किया कि सेक्ष्वल रिप्रॉक्शन होता है तो सेक्ष्वल रिप्रॉक्शन की तो तीन प्रकार से बताएगे हैं पहला इसमें है गया है प्रांस्फॉर्मेशन दूसरा है त्रांस्फॉर्मेशन दूसरा है त्रांस्फॉर्मेशन कि रूपांतरण पारक्रमन संयुगमत रूपांतरण पारक्रमन संयुगमत तो सबस्क्राइब करते हैं ट्रांस्फॉर्मेशन रूपांतरण देखें रूपांतरण की प्रक्रिया है इसको ग्रिफित ने अपने प्रियोगों से दिखिया था कि जीवाणों में रूपांतरण के द्वारा सेक्स्वाल रिप्रोड्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् कि ऊत्स लेटर्फिंटे नों सुरियूटलेटृ नियूटलेट्थी एक होता है ऐस चाइप और एक होता है नॉंकरकुलेटेड़ आर टाइब देखिए पाइले बता चुक्क है जब इस प्रक्चरा पड़ा रहते तो मैंने बताया था समझायते कि जो करता है जैसे किसी होस्ट प्रविश करेगा तो जो होस्ट की रोग हो जाएगा और होस्ट की मृत्यू भी हो सकती है कि जैसे होस्ट में इंडर करेगा तो होस्ट की उपसे एंटी बॉड़ी उसको नश्टर देगी और होस्ट जो है वह जिमदार है यह यह आपर प्रक्या होती है तो इन्हों ने अपने प्रयोग के रिए इंप चूहों पर अपना प्रयोग किया था इनका जो आपना जो है चूहों पर किये थे इन्होंने क्या किया चूहों के चार समू बना लिए एक दो इस में तो इस में बहुत साय चूहों के समGUL लेए लिए जाए जो प्रयोग के रिवाइट कर दिया अब यहां पर जो पहला इसमें है यह फॉस्ट सेकेंड थर और फोर्ध जो पहला वाला इसमें उने क्या क्या इस Capsulated Astride Bakteria इसको इन चुहों के सरीड में Capsulated Astride Bakteria इसके सरीड पहुचता है तो इसके एंट्रिवाड़ इसको नष्ट करने का प्रयास करती है लेकिन नष्ट नहीं कर पाती क्यों तो कि जिवान के ऊपर कैप्सूल का एक काड़ पाया रहा है अत्रा इस कंडिशन पे क्या होगा है वो चुवे की देथ हो जाए यह चुवे की समू है वो मर जाते हैं तो इसके जो बाहर के आवड़ चरस नष्ट होगा केवल जीनोम बचा मिस यहां पर दूसरे में क्या किया है हीट केल्ड ठीक है उच्छ ताप्क्रम पर सुम्रिद कर दिया है हीट केल्ड कैसुलें उजीट किल्ड एस्टाइब बैक्टिरिया इस में इंजेक्टर है तो य यह जाँ करके जैसे पहुंचेगा तो चुवे का जो एंटिबोर्य उस गुलश्ट कर देगा वलाग इस कंडिशन में चूहा है वह जिंदा है क्यों लोकी इसके पास शवर्चात्म का और इसके पास बैक्टिरिया के पास नहीं है तीसरे में क्या दिया तीसरे में यह वह पर्वेश्ट कर आजता है तो वह चैटिवादी इसको नश्चात्म कर देती क्योंकि इस तो उपर कोई स्वर्चात्म आउर्ट नहीं है मतलब जो होस्ट है वो पूरी तरह से जी इतरहे जिंदा है चौत्य में नोने क्या किया इन दोनों का मिस्वत दे दिया चौत्य म कि आर्ट टाइप वाले जुगों को जो है वाले जो है बेक्टीजा को इसमें इंजर्ट करा गार अब दिखें यहां तरह चीज खाम देना है जिए ये टेकल्ड जो है इसका जीनोम तो जीवित है जीनोम है बाकी शरीट के पाड़ और इस तरह यहां में गया भी देगत जीन यहां पर दोनों को एक साथ समवर्धन माद्दे में ले करके एक साथ चुवे में इंजट कराए गया तो यहां पर देखा ने चुवे की देख होगी जरकि इन दोनों कंडिशन में चुवा जीवित है इन दोनों का संवर्भं कर दिया है चुवा क्यों रित्ति हो गई तब उन्होंने का देखा देखा तो वड़ा श्चर की कैसी मृत्ति हो गई तो इन्होंने उसका जब किया देखेट्चिन करके तो सब्सक्राइब की चुववा इस चुववे में डाए च्शुए टर्थ एस ताइब बैक्टिरिया उत्पन हो गए थे आता है यहां पर इलो ने सिद्द किया कि जो जीनों वह उसके जीनों में उपस्तित जीन है वह जीन जो टैप्सुल बना सकता है वह जीवित है और जैसे उसको एक उप्यूप्त माध्या मिला यह माध्या मिला उसका इस प्रकार के जीवान उसकी तुपक्ति हो जाती है इसी को सेक्ट्शन कहते है जैन एक क्यों कि क्याई तो में प्रसाइथ होता है जिवान सीक्तित पतार्त है की इनावनशक पतार्त है और अगली दिए प्रसाइद होता है अत्ता यानसे दोता क्वे डियन में एक आनमानशिक पदार्त है तो यह पह़रा टापिक था इस प्रांस फार्मेशन है यह लिगि जह सेक्ष्वल रिप्रोप्शन का पहरा टापिक प्रांस फार्मेशन अब आते हैं अब बात करते हैं त्राक्रवान ..., प्रांसडक्रवान ग्रिविभ्रॉन प्रक्र्क्रिया होता है, ये दो प्रकावत अथist है ये इत दो है souel है, एक होता है just ्निजर्वोगजार is टिंजर्क्रविफन और दूसरा होता है जबन और सबस्था कि एक पर कुछ अलब नहीं है, बहुत जीसाहिए अलता है, लिखिए इसमें ज़ोगते है रिंति समय यह होता है रिष्टर्स ट्रांसक्रOOOO एक लिएड़ में बैक्टरियोप्नेट बैक्टीरियोफेज जो की एक वायस है जो की जीवानों को परकार के जीन को ही नहीं को परकार के जीन को वह केमल वह प्रांसफर करा रहा हूं दूसरी जीवान में तो रिस्ट्रिक्त है और अगर इस ब्रवेश्च करने के बाद उसके किसी भी जीन का उसके किसी भी जीन को अस्तानंतर करा रहा हूं तो उसको जन्र प्रांटर्टक्शं करते हैं क्या होता कैसे देखेंगे से भानलिट्र यह भृट्टीरिया है कि यह बेक्टियों जाता है इस तरह से進 déo- Close और ंपने जींओं पर आदि यह अपने इस्के baktis होता है फिर अपनी संक्या जैसे तसक्राससरामाफिस्थ होता है मालयकी में बैक्तीरिया कईएन्म ने ये जाता है कि वायरस कईएन ने से गूल गया इससे या गुरमयrd। तनोरी बार वायरस के भी जीनों का डिकेजर दिक फ़ना इस तरह से वायरस में उपर तरह संख्या के जीन जेन leading परlı कि यह इसको नश्ट करता है और उसका नश्ट रहें कि इसी बैक्टीरिया प्रवेश कर जाते हैं और उसके लक्षर परिवर्टित हो जाते हैं इसी काहते पार क्रमा है या भी जैसे की लेडर बर्ण ने इसको भी जो है एल लेडर बर्ण ने इसको भी माना था किया जो है इसको भी माने या जो होता है कि य॥ा है कि इसका जो जीन की जीन है वो नीजिन है वो नृस्ट नहीं वह अगली बेक्टिरिया में प्रैस कर रहा अज्ट गया एक है सकते हैं की स्राव कॉइ इसको जो है प्रोच्टे 사고 लेडार बागे ने जो है दिया था इन्होंने क्या बता है कि जब कहीं कोई जो बैटी गया ये इक बैटी गया ये इसका प्लाप्रेट एक बैटी गया और ये दो बैटी गया अंदो में चींता सक्सने फिलाई किंबॡ़ी ये में क्या करता है जो सेउ jouer कि ये जो जसमें प्लाट्रेट ये हुटा हुटा उसको एक प्लाप्रिक पाउतया नहीं पाजाता उसको करते हैं ये सित कि ανेवाग कुए हुटा होता है … संयूबनली करना लेता है यह चिपकने के बाद एक जो है संयूबन मतने बताया था कि प्लाजबिड में करने की छंपता होती यह एक से दो चार बना करके कुछ प्लाजमिट इसने भी ज्रीक्राइव कर देता है। इस था से यह एक हो जाता है तो इस प्रकार इसका घृत हो गए अत्ता यहां पर सेक्शुल रीड़ोसर की ट्रक्या होती है काईगेशन है तो इसको एक और काते किसी दिकीजिक डिनिया एक आल्माशिक पदार ते इसको भी यहां पर लग्ण परीवर्थित हो गया यह एक निगेटी वारा भी फॉसकित में परीवर्थित हो गया तो यह यहां पर बैक्टीरिया सब्सक्राइब नहीं मांते हैं लेकित फिर भी जो है जब आता है तो भी यहां पर इसको में समझाना रहता है कि हाँ यहां पर दो बैक्टिरिया के कांजुगेशन हो रहा है कुछ भी प्रक्रिया है क्यूजन हो रहा है इसलिए इसको कहते हैं सेक्सुवल रिप्रोप्शन तो यह कुछा यह ताप्टिक था वह रिप्रोप्शन ने इन वैक्टिरिया था धन्यवाद